मैं तो पैसे वाला नहीं हूं, तो मेरे लिए stock market है ही नहीं। ये किस्मत का कनेक्शन, किस्मत का खेल है, लक बेस्ड है ये, कोई स्किल बेस्ड नहीं है। भैया अमीरों के चोचले हैं, हम मिडिल क्लास वाले ऐसे ही भले हैं। Share Market एक सट्टा बाजार है, कोई भी बना देगा उल्लू, मिलेगा बाबा जी का ठुल्लू। Stock market में भी ड्रामा बहुत है, प्ले ऑफ इमोशन है, रोज प्रॉफिट लॉस, हाय हाय। नमस्कार, vivek bindra बोल रहा हूं, फाउंडर एंड सीईओ बड़ा business डॉट कॉम। ये बड़ा business आइडिया सीरीज है, ब्रेनस्टॉर्म को business में ट्रांसफॉर्म करने का एक सफर है। ये शो जो है केवल आइडिया को शोकेस नहीं करता, ये ideas को जीवंत रूप देता है। आइडिया जिसने कोई बदल दिया है, not just showcasing the idea but executing them. आज की बात stock market की होगी। Stock market के मेरे वीडियोस लोग बहुत पसंद करते हैं। क्या है शेयर? शेयर नहीं, शेर लगता है वो, जंगल का शेर। हाँ, एक ही डर, पैसा लगाएं और कहीं डूब जाएं। बहुत सारी मिथ्याएं चल रही हैं बाजार में, आज कोशिश करते हैं उनको ध्वस्त करने का। कई लोग कहते हैं किस्मत का कनेक्शन, किस्मत का खेल है, लक बेस्ड है ये, कोई स्किल बेस्ड नहीं है। कई कहते हैं क्यों पैसा लगाना, जितना बचे उतना बचाना, क्योंकि इंडिया में लोग पैसा बचाना पसंद करते हैं। भैया मैं तो पैसे वाला नहीं हूं, ये भी एक नया चक्कर है, तो मेरे लिए stock market है ही नहीं। भैया अमीरों के चोचले हैं, हम मिडिल क्लास वाले ऐसे ही भले हैं। आ, तो आपको जो है, आ, कहते हैं कि कोई भी बना देगा उल्लू, और वो कपिल शर्मा बोलते हैं मिलेगा बाबा जी का ठुल्लू। ये बहुत चक्कर चल रहा है इस समय, लोगों के मन में कितने सारी मिथ्याएं। आज पावर कपल को लेके आए हैं आपसे मिलवाने के लिए, मलकान्स व्यू के फाउंडर को फाउंडर Vishal Malkan, Meghana Malkan, आपका स्वागत है।
Thank you so much.
कैसे हैं आपसे हम पहले भी मिल चुके हैं और आपने बड़ा नाम कमा लिया इस इंडस्ट्री के अंदर, बड़ी खुशी होती है। सबसे पहले आपने ये साइंस को क्रैक किया। मैं समझता हूँ कि आप कहते हो कि भाई ये जो है ना लक का चक्कर नहीं है, चार्ट सीख लो, साइंस सीख लो। आपका मानना है स्कैम नहीं है, ये एक साइंस है। आपका मानना है ये विज्ञान है, मार्केट को कैसे स्टडी करें। तो ये बेसिकली मैं जानना चाहता हूँ कि ये क्या चक्कर है कि stock market अगर साइंस हो गई तो पैसा डूबेगा ही नहीं।
यस, इसको बोलते हैं कि साइंस और आर्ट दोनों है। मैं इतने साल से जो ट्रेड कर रहा हूँ उसमें से जो जो हमने क्रैक किया है कि इसको अगर एक business की तरह किया जाए, business में एक प्रोसेस होता है। जो पहले समझो कि मैं ये जैकेट का business कर रहा हूँ तो मैं रॉ मटेरियल, पैकेजिंग, पूरा एक प्रोसेस होता है। उसी को अगर stock market के ट्रेडिंग को हमने प्रोसेस ड्रिवन कर दिया, एंट्री कहाँ होगी, एग्जिट कहाँ होगा, स्टॉप लॉस कहाँ रखना है, एग्जिट कहाँ करना है, ये पूरा अगर रूल बेस बना दिया तो फिर तो सट्टा है ही नहीं, फिर तो वो प्रोसेस बन जाता है, फिर उसको फॉलो करना है, उसको डिसिप्लिन से फॉलो करेंगे तो एक प्रोफेशन और एक business बन सकता है stock market.
किसी ने मुझसे पूछा थोड़े दिन पहले अभी एक न्यूज़ चैनल पे कि Share Market एक सट्टा बाजार है, ये तो क्या है? तो मैंने से बोला भैया घोर अज्ञानता के लक्षण प्रकट कर रहे हैं। आपने बिल्कुल ठीक कहा, मैं आपके साथ हूँ इस मामले में। एक साइंस है, चार्ट को सीखना आ गया, आप आगे बढ़ जाएंगे। अब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, कि भाई stock market में ना अलग अलग तरह के लोग आते हैं, पार्ट टाइम भी आते हैं, फुल टाइम भी आते हैं, कोई करियर को स्विच करने वाला आता है, businessman आता है, पैसिव इनकम के चक्कर में आते हैं लोग। विशाल भाई कि पैसिव इनकम बन जाएगा, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट वाले भी आते हैं, कहीं इससे स्कूलिंग करी है, कॉलेज किया है, नहीं किया, आप कुछ ए बी सी टी भी करते हैं, एनीबडी कैन ट्रेड। पर जो एम बी ए नहीं है या entrepreneur नहीं है, जिसको समझ नहीं है, जो दुकान चलाता है, उसको अगर इन्वेस्टमेंट सीखना है तो उसके लिए क्या जानना जरूरी है, उसे क्या करना चाहिए इन्वेस्टमेंट सीखने के लिए?
इसमें दो चीज़ें, एक fundamental और एक टेक्निकल। fundamental सबके बस की बात है, उसको छोड़ दो। टेक्निकल बहुत आसान है, एक आम आदमी भी कर सकता है, एक बच्चा भी कर सकता है। हमारा क्लेम ऐसा है क्योंकि उसमें प्रोसेस है, उसमें चार्ट्स है, आपको चार्ट्स देखना है, अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज, तीन ही चीज़ होती है। अब क्यों होती है वो हमको जानना ज़रूरी नहीं है, हमको क्या करना है, जब ये लाइन के ऊपर जाए तो खरीदना और ये लाइन के नीचे जाए तो बेचना है। बस ये प्रोसेस को अगर बराबर से समझ लिया और फिर उसको प्रोसेस को बराबर से इंप्लीमेंट किया, then it becomes a science and it becomes a profession.
आपने कहा साइंस है, सौ डिग्री पे पानी बर्फ बनता है कि भाप बनता है?
भाव बनता है।
स्टीम बन जाएगा, भाप बन जाएगा, साइंस है, हर बार होगा।
यस।
तो ऐसे ही क्या आप ये कह रहे हो कि हर बार आदमी पैसा कमाएगा?
नहीं, हर बार आदमी पैसा नहीं कमाएगा। ये पूरा पैटर्न बेस है, हम पैटर्न को आइडेंटिफाई करते हैं और पैटर्न हमेशा रिपीट होता है। जिस बार रिपीट होगा हम पैसा बनाएंगे, जिस बार रिपीट नहीं होगा हम हमारा स्टॉप लॉस, जो जिसको बोलते हैं लॉस बुक करके निकल जाएंगे। और हमको 10 में से 5 बार ही सही जाना है।
तो लॉस बचाना भी प्रॉफिट है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
लॉस बचाना भी प्रॉफिट है।
आजकल ना डेली सोप ड्रामा, इसके प्रति लोगों का आकर्षण होता है। stock market में भी ड्रामा बहुत है, प्ले ऑफ इमोशन है। चक्कर क्या है, रोज प्रॉफिट लॉस, हाय हाय, एकदम ऐसा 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 लगता है ऐसे आदमी डांस ही कर रहा हो, इतना प्रॉफिट लॉस हो रहा है। तो ये भाव, कितना शेयर का भाव और मेरी भावना, भाव और भावना के बीच में तालमेल कैसे बनाएं इसको, क्योंकि देखो रिस्क सबको मिनिमाइज करना है, तो उस पर क्या उपाय है?
सो रिस्क सबको मिनिमाइज करना है, वो सबको रिस्क से डर लगता है। तो मैं चाहता हूँ कि रिस्क का एक फॉर्मूला होता है। जैसे मैंने जब सीखा था मार्केट में कि आप या तो उंगली काटो नहीं तो हाथ काटना पड़ेगा। तो वो जो लॉस जितना कम में आप बुक कर लोगे और अपनी विकेट को बचा के रखोगे, जैसे क्रिकेट में बताते हैं कि अगर रन बनाने हैं तो पहले विकेट को बचा के रखो। तो मैं नया इंसान जो ट्रेडिंग करना चाहता हूँ उनको एक ही सलाह देता हूँ कि पहले एक साल मार्केट में टिक जाओ, पिच पे टिके रहो, भले रन ना बने, लॉस नहीं होना चाहिए। और जब लॉस नहीं होगा और मार्केट को बराबर से समझने लगोगे, गेम को समझने लगोगे, तब जाके आपको आगे जाके प्रॉफिट होना शुरू हो सकता है।
ये बात वॉरेन बफे ने भी कही थी, पेशेंस की बात कही थी। वो कहते हैं कि जो है stock market क्या है, इम्पेशेंट आदमी का पैसा पेशेंट आदमी की जेब में चला जाता है।
यस।
है? जिस आदमी के पास जो अधीर है उसका पैसा धीर व्यक्ति, जिसके पास धैर्य है उसके पास चला जाता है। मतलब जितना पेशेंस उतना समय क्रीज पे टिका रहेगा, उतने रन बनते चले जाएंगे। पर आज की जो जनरेशन है उसको सब इंस्टेंट चाहिए, तुरंत चाहिए, क्विक रिटर्न चाहिए। क्या किया जाए?
उसका बेस्ट आंसर मेघना जी देंगी, क्योंकि वो भावना और इमोशंस पे जो उनका mindset का काम है वही कर।
स्वागत है मेघना जी आपका।
Thank you sir. जैसे कि आपने अभी बताया, market is a play of emotions, भाव और भावना का एक ब्यूटीफुल तालमेल है और इमोशंस का जितना प्ले आपको stock market में दिखाई देगा उतना कहीं नहीं दिखाई देगा। सो दैट जैसे कि विशाल ने बताया, it's like a business. I like to extend further. तीन चीज़ों को stock market से कंपेयर करेंगे। सबसे पहला, मार्केट में ट्रेड करना एक business जैसे है। आप प्रोसेस फॉलो करो तो आप इमोशंस को एकदम ऑब्जेक्टिव रख पाओगे। सेकेंड इज, ये प्रोफेशन के जैसे है। अगर आप डॉक्टरी करते हो, क्या आप किसी का ऑपरेशन करोगे विदाउट लर्निंग डॉक्टरी? आप नहीं करेंगे, राइट? आप सीखोगे कि कैसे डॉक्टर बनते हैं, ऑपरेशन कैसे करते हैं और फिर you become that profession. Trading और investing बिल्कुल ऐसे है। और थर्ड, एक ट्रेडर और इन्वेस्टर एक एथलीट के जैसे सोचना चाहिए। एथलीट कैसे सोचता है? क्रिकेट पिच, क्रिकेट पिच पे how will the cricketer think? जैसे एग्जैक्टली जीतना है और रूल्स फॉलो करने हैं।
जीतना है उसको,
एक क्रिकेटर कैन नॉट अफोर्ड कि उसके इमोशंस प्ले के बीच में लेके आए, अफोर्ड ही नहीं कर सकता।
बहुत बढ़िया। हाँ,
So if you think like an athlete के जैसे सोचते हैं तो बहुत ही ऑब्जेक्टिव थिंकिंग आती
तो विशाल जी, Share Market की जितनी मर्जी बात करो कम है हमारे चैनल पे, लोग बहुत पसंद करते हैं और आपके जैसे एक्सपर्ट हो तो और मज़ा आता है। तो लेकिन अगर मुझे समरी में बताना चाहें पांच लेसन अगर किसी को Share Market में ट्रेडिंग करनी हो या इन्वेस्टमेंट करना हो तो पांच टिप्स क्या देंगे आप उसको?
सबसे पहले मैं बताऊंगा कि टिप्स, न्यूज़, व्यूज़, कॉल्स, उस पर काम ना करें, गट फीलिंग पे काम ना करें, अपने प्रोसेस को समझे और उसी पे ट्रेड करें।
तो पहला टिप है कि टिप पे काम ना करें।
परफेक्ट,
हाँ, किसी ने टिप दिया इस पे लगा दो, वो गड़बड़ है।
यस।
ओके,
दूसरा है कि कोई भी ट्रेड को स्टॉप लॉस के बिना ट्रेड ना करे। मुझे अपना लॉस पता होना चाहिए, मैं जब पैसा लगा रहा हूँ उसके पहले ही पता हो कि मैं कितना लॉस कर सकता हूँ, तो आपको पता, आप मेंटली तैयार हो गए कि मैं इतना लॉस करूँगा।
वाह।
तीसरा है कि आप ऐसे लोगों के साथ जुड़े रहो जो stock market में पैसा बना रहे, जो सीख रहे, आगे बढ़ रहे, ना कि ऐसा कि बोल रहा है ये तो सट्टा है, गैम्बल है। तो वो सर्कल ऑफ जीनियस जो बोलते हैं, सर्कल ऑफ एसोसिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आपको आपकी वातावरण आपको आगे बढ़ने नहीं देगा। और दो टिप इनसे ले लेते।
पर इनके पास मेघना जी आने से पहले मैं इनको एक अवार्ड भी मिला है, क्योंकि आप कह रहे हो कि भाई जो सीखा हुआ आदमी है उसके पास जाओ। आप सीखे हुए हैं कुछ, आपने अमेरिका का कुछ अवार्ड फंक्शन हुआ था पीछे, मैंने आपके बारे में पढ़ रहा था,
यस, मैंने अ, अमेरिका में एक यूएस ट्रेडिंग चैंपियनशिप होती है जो फर्स्ट जनवरी को शुरू होती है और थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ख़त्म होती है, एक साल की।
एक साल की।
उसमें आप एक पैसा एक कैपिटल से शुरू करते हो और वहाँ पे ट्रेड करके हर महीने अपना रिपोर्ट भेजते हो। और उस चैंपियनशिप में मैंने मेहनत करके ट्रेड करके लास्ट ईयर 2022 में मैं चौथे नंबर पे आया, जहाँ पे मैंने 81 परसेंट, इक्यासी परसेंट रिटर्न पूरे वर्ल्ड में।
कौन से देश में? भारत में चौथे नंबर पे, ओ वर्ल्ड में चौथे नंबर पे। Congratulations guys, come on, make some noise, lovely.
और सबसे बड़ी बात ये मैं ऑडियंस को बनाना चाहता हूँ कि ये सारे रिटर्न्स में मैंने कोई भी इंट्राडे ट्रेड या डे ट्रेड या शॉर्ट टर्म ट्रेड नहीं किया, सारे पोजिशनल और लॉन्ग टर्म ट्रेड किया, और जिसके साथ मैं बहुत सारा ट्रैवल भी कर रहा हूँ, सेमिनार्स भी कर रहा हूँ, वर्कशॉप भी कर रहा हूँ, पॉडकास्ट भी कर रहा हूँ। तो ये पैरेलल सोर्स ऑफ इनकम बना।
बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो। तीन पॉइंट आपसे लिए, धन्यवाद। दो पॉइंट मेघना देवी।
ज़्यादातर जब लोग पैसा बनाने आते हैं और बन नहीं पाता तो पूछते हैं यार मैं वही स्ट्रैटेजी फॉलो करता हूँ, सर फॉलो करके पैसा बनाता है, फिर भी मैं क्यों नहीं बना पा रहा? The difference is the way you think about money. पैसों के बारे में कैसे सोचते हैं? हमारी जैसे कंडीशनिंग होती है, हम बोलते हैं कि पैसों को यू नो पैसों को प्यार करना गलत है, you know there is never enough money, lack और स्कार्सिटी से सोचते हैं। तो योर रिलेशन विद मनी बहुत ज़्यादा डिफाइन करती है कि आप यहाँ पे पैसा बना पाओगे कि नहीं।
तो अब mindset इंपॉर्टेंट है,
Yes, mindset about money, abundance सोच बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
mindset about money,
And the last, the fifth one is extremely important. आपको पैसा क्यों बनाना है, आपको ट्रेडिंग क्यों करनी, पर्पस क्या है?
पर्पस पता होना चाहिए।
लोग ऐसे ही बस इसने पैसा बनाया, इसमें तो बहुत पैसा है, stock market में बहुत पैसा है, बस उसी रीजन से चल देते हैं। नहीं, आपको क्या जरूरत है पैसा, why do you want to make money?
आपने तीन टेक्निकल पॉइंट बताए, इन्होंने mindset और पर्पस का पॉइंट बताया। बहुत अच्छा लगा आपके साथ मिलकर, बहुत बधाई आपको एस्टैब्लिश करने के लिए इस business को। पंद्रह साल का आपका stock trading का आपका एक ट्रैक रिकॉर्ड रहा है, अब तक दो मिलियन लोगों को आप ट्रेन कर चुके हैं। और आपका, मैंने देखता हूँ, मेरे को अच्छा लगता है वो A B C T, A B C D होता है, आपने उसको टी कर दिया है, वो बड़ा अच्छा लगा मुझे। Anybody can trade. So technical analysis, इनका कहना है कि चार्ट पढ़ना सीख गए तो आप Share Market में पैसा कमा सकते हैं। अगर आप fundamental के प्लेयर हैं तो भी आपको साथ में टेक्निकल को सीखना चाहिए, यानी कि चार्ट पढ़ना आ जाए, कहाँ पैसा रोकना है, नीचे गिरना जाए और कहाँ पे उसको आगे मुझे कमाने के लिए। यूट्यूब पे आपके आज बारह सौ फ्री वीडियोस भी आपने दिए हैं, उसके लिए बहुत बधाई। छः लाख सब्सक्राइबर्स हो गए, जल्दी छः मिलियन हो जाएं, उसके लिए हमारी तरफ से बधाई आपको। कहते हैं कि ideas without action are useless. Execute करिए अपने आइडिया को सही डायरेक्शन में और business आइडिया सीरीज से इन ideas को आकर के सीखिए। अगर आपको भी लगता है आपके पास कोई जबरदस्त business आइडिया और आप हमारे साथ आकर के चर्चा करना चाहते हैं, शोकेस करना चाहते हैं, आप किसी बर्निंग प्रॉब्लम को समाज की सॉल्व कर रहे हैं, तो आप नीचे लिंक दिया है, अपने business आइडिया के बारे में कुछ चीज़ें शेयर करिए। अगर हमें आपका आइडिया पसंद आया तो आपको इसी शो में इनवाइट करेंगे। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए मेघना मलकान और विशाल मलकान के इस शो को आके अटेंड करने के लिए आप सबका हृदय की गहराई से प्रेमपूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। आप दोनों का विशेष धन्यवाद।
Thank you so much Bindra ji, आपके शो पे आके बहुत मज़ा आया, जैसे हर बार आता है। आप जो मिशन पे हो, ये आपके बड़ा business का जो मिशन है, कैसे business को पहले खड़ा किया जाए फिर वहाँ से बड़ा किया जाए, हमारा भी वैसा ही मिशन है कि stock market को एक business की तरह करें। हमारे प्रोग्राम जो वन ईयर प्रोग्राम है, हम उसमें लोगों को सिखा दें कि कैसे stock market एक सिंपल तरीका है जहाँ पे आप प्रोसेस ड्रिवन काम करोगे तो आप भी एक ट्रेडर बन सकते हो, इन्वेस्टर बन सकते हो और एक parallel source of income generate कर सकते हो। तो नीचे लिंक है, उस पर क्लिक करें और वे फ्री इवेंट में ज्वाइन कर सकते हैं। फिर से एक बार बहुत बहुत शुक्रिया आपके शो पे बुलाने के लिए। मुझे, आ, मैं आपकी कम्युनिटी और आपके दर्शकों का बहुत ही आभारी हूँ। Thank you so much.